Question number one, rationalise the denominator of the following. तो हमारे पास इस क्वेश्चन वन में टोटल एट क्वेश्चंस हैं, एट पार्ट्स हैं। तो वन बाई वन सॉल्व करेंगे और समझेंगे कैसे रेशनलाइज किया जाता है। देखिए, रेशनलाइज करने का मतलब ये होता है कि डिनोमिनेटर में यहाँ पर इरेशनल नंबर दिया हुआ है, तो इस इरेशनल नंबर को Rational नंबर में कन्वर्ट कैसे करें उसी को बोलते हैं रेशनलाइज करना। तो यहाँ पर देखिए केवल रूट फाइव दिया हुआ है, तो फोर रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है, इसको Rational बनाने के लिए केवल रूट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में भी, तो डिनोमिनेटर आपका रेशनलाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर हम कर सकते हैं three multiplied by root five whole upon ये हो जाएगा four root five multiplied by root five. तो आपका आंसर मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए थ्री रूट फाइव अपान, यहाँ हम जानते हैं कि रूट रूट में रहता है यहाँ पर दो सेम नंबर्स, तो रूट के अंदर ही मल्टीप्लाई कर लेंगे फाइव इंटू फाइव। देखिए पेयर बना बाहर निकल जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा ये थ्री रूट फाइव अपान ये फोर फाइव या ट्वेंटी हो जाएगा, मतलब एक फाइव बाहर निकलेगा, five into four is twenty. This is your answer. तो ये बहुत आसान था। यहाँ भी हम वही काम करेंगे। देखिए डिनोमिनेटर में रूट थ्री है, तो रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है, हम इसको Rational नंबर बनाएंगे। तो कैसे करेंगे, हमें मल्टीप्लाई करना होगा रूट थ्री से डिनोमिनेटर में भी और न्यूमरेटर में भी, मतलब कि रूट थ्री यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ भी मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर में भी। और इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी क्योंकि बैलेंस बना रहेगा, मतलब कि ये जो नंबर है वही ना चेंज हो जाए, इस कारण से ऐसा कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, देखिए ध्यान से, फाइव दो नंबर्स यहाँ पे रूट में है तो रूट के अंदर ही मल्टीप्लाई कर लेंगे, सेवन इंटू थ्री, मतलब जो रूल है हमारे सर्ड्स का सॉल्व करने का वही हम वही हम कर रहे हैं। होल अपान यहाँ पर करेंगे, देखिए root three into root three is pair बनेगा यहाँ पर, थ्री इंटू थ्री रूट के अंदर, तो ये बाहर निकल जाएगा एक थ्री। इसका मतलब कि यहाँ पर यहाँ ऊपर तो मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि कुछ पेयर नहीं बन रहा, तो ये हो जाएगा रूट ट्वेंटी वन अपान ये थ्री हो जाएगा। तो दिस इज योर आंसर. देखिए ये आंसर क्यों three upon four minus root seven, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर डिनोमिनेटर में फोर माइनस रूट सेवन है, तो इसको रेशनलाइज करने के लिए हम इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब फोर माइनस रूट सेवन है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर प्लस रूट सेवन से, मतलब कि हम इसको लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाइड बाई, देखिए इसका कंजुगेट होगा four plus root seven, four minus root seven में मल्टीप्लाई कर देंगे फोर प्लस रूट सेवन से। यहाँ पर देखिए ऐसा करेंगे तो होगा क्या, ये a plus a minus b, a minus b में हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा ए प्लस बी, तो दोनों मल्टीप्लाई करने पर ये इस तरह का फॉर्म बनेगा, a square minus b square. तो जब स्क्वायर हो जाएंगे इसका मतलब कि रूट सेवन हट जाएगा, है कि नहीं। तो सिंपली हम यही कॉन्सेप्ट का यूज कर रहे हैं।
तो यहाँ पर न्यूमरेटर में क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में three times four plus root seven हो जाएगा होल अपान, देखिए यहाँ क्या होगा, यहाँ पर A square minus B square हो जाएगा, means four square minus root seven का स्क्वायर। अब क्या होगा, देखिए three times four plus root seven whole upon ये फोर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस यहाँ पे सेवन हो जाएगा, क्योंकि रूट सेवन का स्क्वायर क्या होगा, ये रूट हट जाएगा। यहाँ पर सिंप्लीफाई करेंगे तो four plus root seven whole upon nine आएगा, और यहाँ पर थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। मतलब फाइनल आंसर हमारा आ जाएगा four plus root seven whole upon three. This is your answer. Seventeen upon three root two plus one, ये फोर्थ वन है, तो ध्यान दीजिएगा डिनोमिनेटर में जो दिया हुआ है three root two plus one, इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, मतलब कि three root two minus one से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में। तो three root two minus one से हमने न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पर ऊपर हम क्या करेंगे सेवनटीन और एज इट इज़ मतलब रखे रहेंगे three root two minus one, denominator में हम सॉल्व कर देंगे। देखिए ए प्लस बी है ये और ए माइनस बी है, तो स्क्वायर हो जाएगा A square minus B square के फॉर्मूले से, तो ये हो जाएगा थ्री रूट टू का होल स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, राइट। यहाँ देखिए ये न्यूमरेटर में seventeen three root two minus one as it is उतारेंगे। यहाँ देखिए थ्री थ्री, देखिए यहाँ थ्री रूट टू का स्क्वायर करेंगे, मतलब कि थ्री में थ्री से मल्टीप्लाई करना है, है ना, थ्री पे स्क्वायर होगा, फिर रूट, रूट टू पे स्क्वायर होगा तो रूट हट जाएगा तो टू बचेगा, माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। तो ये फाइनली क्या आंसर आएगा, देखिए सेवनटीन और यहाँ पर होगा root two minus one whole upon, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री थ्री नाइन, नाइन टू एटीन, एटीन माइनस वन, देखिए एटीन माइनस वन क्या आएगा, सेवनटीन आएगा, और सेवनटीन सेवनटीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब डिनोमिनेटर पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो जो हमारा ऊपर न्यूमरेटर बचेगा, मतलब कि बचेगा three root two minus one, this will be your final answer. चलिए फिफ्थ पार्ट देखते हैं, sixteen upon square root forty one minus five. यहाँ पर इसको रेशनलाइज करेंगे डिनोमिनेटर को, तो यहाँ प्लस करके मल्टीप्लाई कर देंगे, इन दोनों मल्टीप्लाई होगा तो ए माइनस बी और ए प्लस बी है, आप जानते हैं क्या होगा, यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा फिर सेपरेट हो जाएगा। यहाँ पर स्क्वायर करेंगे A square minus B square, root forty one का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, ठीक है, A square minus B square हो गया, forty one minus twenty five यही आएगा। अब यहाँ देखिए forty one minus twenty five करेंगे तो कितना मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा, और इसलिए न्यूमरेटर से कैंसिल आउट हो जाएगा, होल अपान यहाँ मिलेगा सिक्सटीन, ये सिक्सटीन सिक्सटीन कैंसिल आउट हो जाएगा, हमें मिलेगा केवल यहाँ पर square root of forty one plus five.
This is your answer. Now the sixth part, देखिए यहाँ root seven minus root six है तो मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर one into root seven plus six. यहाँ पर देखिए a plus a minus b और ए प्लस बी का फॉर्मूला लग जाएगा a square minus b square, तो यहाँ मिल जाएगा। देखिए वो मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वन से तो बिल्कुल वही रहेगा, तो root seven plus root six whole upon, यहाँ पर देखिए a square minus b square हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं इसको सेवन माइनस सिक्स डायरेक्टली, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा। Seven minus six is one, therefore answer will be root seven plus root six. Now the seventh part, one upon root five plus root two, root five minus root two से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, ये हो जाएगा वन इंटू, यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो यही है कि रूट फाइव प्लस रहेगा यहाँ पर तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, यदि यहाँ माइनस रहेगा तो प्लस वाले कंजुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे के कंजुगेट कहे जाते हैं। ओके, तो मल्टीप्लाई करने पर ए प्लस बी और ए माइनस बी स्क्वायर हो जाता है और रूट कैंसिल आउट हो जाता है, और यहाँ बचता है न्यूमरेटर में root five minus root two whole upon, यहाँ हो जाएगा five minus four, sorry five minus two. Okay, यहाँ बचेगा थ्री, तो आंसर मिलेगा root five minus root two और upon three. This will be your answer. Now the eighth part of question one, root two plus root three whole upon root two minus root three. देखिए यहाँ भी हमें डिनोमिनेटर का रैशनलाइजेशन करना है, तो केवल डिनोमिनेटर के कंजुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे। ये न्यूमरेटर में जो भी दिया हुआ है इसको नहीं देखेंगे, ठीक है, हमें केवल डिनोमिनेटर को करना है रैशनलाइज। क्या करेंगे, इसके प्लस करके जो भी मिलेगा root two plus root three multiply कर देंगे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में। ओके, देखिए न्यूमरेटर में कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, ये दोनों जो हैं सेम है, है ना, A plus B A plus B, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर होल अपान, यहाँ A square minus B square होगा, तो रूट टू का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। यहाँ पर एक्सपेंड कर लेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मूले से, तो क्या मिलेगा टू प्लस मतलब कि A square plus B square, तो ये चलिए इसको लिख लेते हैं एक बार फिर से, तो root two square plus root three square plus two A B, two A B मतलब कि two into root two into root three whole upon, यहाँ पर देखिए रूट टू का स्क्वायर टू ही रहेगा माइनस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री। अब यहाँ पर रूट टू का स्क्वायर न्यूमरेटर में रूट टू का स्क्वायर टू होगा प्लस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा प्लस यहाँ पर देखिए रूट, रूट के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा इन दोनों में, तो ये हो जाएगा two root six whole upon, यहाँ two minus three is minus one, यहाँ पर देखिए three plus two five, five plus two root six इतना मिलेगा, और दोनों में ये डिनोमिनेटर माइनस वन है तो माइनस को यहाँ लगा सकते हैं, तो ये हमारा आंसर हो गया। या फिर माइनस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो जो आएगा वो भी आंसर हो जाएगा हमारा minus five minus two root six. ये हमारा
Question number two, simplify each of the following by rationalising the denominator. तो इस क्वेश्चन में थ्री पार्ट्स हैं। पहला क्वेश्चन है आपका seven plus three root five whole upon seven minus three root five. इसको करना है, यहाँ पर बता दिया सिंप्लीफाई करना है, और यहाँ ये भी बता दिया है कि कैसे करना है, रेशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर, मतलब कि हमेशा डिनोमिनेटर को ही रेशनलाइज करके हम सिंप्लीफाई करते हैं, कोई भी डिवाइड करना नहीं चाहता, मतलब इसको चाहते हैं सब कि इरेशनल नंबर हट जाए डिनोमिनेटर से, बस यही बात है। चलिए इसको करते हैं यहीं पर। तो हमें क्या करना होगा, जो डिनोमिनेटर है उसका कंजुगेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में। कंजुगेट क्या होता है, तो seven minus three root five दिया हुआ है, तो seven minus three root five का जो कंजुगेट होता है वो होता है seven plus three root five, मतलब केवल बीच का जो साइन है वही हम चेंज करते हैं और कुछ भी नहीं, ठीक है। और जो नंबर मिलती है उसी से मल्टीप्लाई कर देते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। चलिए यहाँ करेंगे तो क्या मिलेगा, तो हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया seven plus three root five numerator में और डिनोमिनेटर में भी seven plus three root five. तो नीचे आप देख रहे होंगे ये ए माइनस बी है और ये ए प्लस बी है, तो फॉर्मूला लग जाएगा A square minus B square, तो वही यूज करेंगे यहाँ पर। और यहाँ देखिए क्या है, सेम, मतलब कि यहाँ पर बाइनोमियल सेम है, seven plus three root five है और यहाँ भी seven plus three root five है, तो होल स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा होल स्क्वायर होल अपान, यहाँ हो जाएगा देखिए सेवन स्क्वायर मतलब ए स्क्वायर माइनस ये बी आपका यही है, तो ये हो जाएगा थ्री रूट फाइव का होल स्क्वायर, इतना हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ जो है ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाले फार्मूले से हम इसको ब्रेक कर देंगे, मीन्स सेवन स्क्वायर प्लस मतलब A square plus B square, तो यहाँ पर करेंगे थ्री रूट फाइव का whole square plus two A B होता है, means two into A, A means seven into B, B means three root five, ठीक है। केवल हम इसको एक्सपेंड किए हैं A plus B whole square फॉर्मूले के अनुसार। अब यहाँ पर सिंपली स्क्वायर कर देंगे, seven square is forty nine minus three root five का स्क्वायर क्या होगा, देखिए थ्री रूट फाइव का स्क्वायर मतलब कि थ्री रूट फाइव को दो बार मल्टीप्लाई करना, और जो नंबर्स होते हैं वो नंबर्स मल्टीप्लाई होते हैं एक दूसरे से, तो थ्री थ्री जा nine into root five, root five multiply होगा तो केवल फाइव बचेगा, मतलब इंटू फाइव, तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, लिखेंगे फोर्टी फाइव। अब सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो जाएगा यहाँ पर, प्लस यहाँ पर स्क्वायर करेंगे थ्री रूट फाइव हमने यहाँ पर किया था वही आएगा फोर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा फोर्टी फाइव प्लस ये सेवन टू जा फोर्टीन एंड फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू रूट फाइव, whole upon, यहाँ माइनस करेंगे forty five minus forty, forty nine minus forty five is four. अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे क्योंकि इन्हीं दोनों केवल ऐड कर सकते हैं, ये तो आपका इरेशनल नंबर कंटेन किया हुआ है, तो ये इरेशनल नंबर को हम Rational नंबर में ऐड नहीं कर पाते। तो ये हो जाएगा ninety, ninety four plus forty two root five whole upon four. यदि देखेंगे कि इन दोनों में कुछ कॉमन हो सकता है क्या, क्योंकि फोर से हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो सिंप्लीफाई करना है भाई, तो जितना ज़्यादा छोटा कर लें हम और बेहतर रहेगा। तो यहाँ पर देखिए नाइन्टी फोर और फोर्टी टू में से टू कॉमन हो सकता है, तो टू बाहर निकाल लीजिए। यहाँ से हो जाएगा टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, प्लस यहाँ से टू निकालेंगे तो टू वन, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, रूट फाइव। तो दोनों टर्म में से हमने टू को कॉमन कर लिया, होल अपान फोर नीचे है, कैंसिल आउट कर दीजिए, टू वन जा टू, टू टू जा फोर। तो अब जो बचेगा वही है simplified answer, forty seven plus twenty one root five whole upon two. This is your answer for this part. Now the second part of question two, three minus two root two whole upon three plus two root two. तो three plus two root two का जो कंजुगेट है वो है three minus two root two, उसी से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में। तो हमने three minus two root two से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लिया। यहाँ पर देखिए ये ए माइनस बी है, ए माइनस बी यहाँ भी है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, मतलब हो जाएगा three minus two root two का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम टर्म्स हैं तो होल स्क्वायर लगा सकते हैं, होल अपान। यहाँ देखिए ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, इसीलिए A square minus B square हो जाएगा। जब भी रेशनलाइज करेंगे डिनोमिनेटर को तो हमेशा यहाँ पर वैसा ही मिलेगा, मतलब A minus B into A plus B equal to A square minus B square, इसी फार्मूले का ही यूज करना है डिनोमिनेटर में हमेशा। तो यहाँ पर हो जाएगा क्या, three square minus two root two का whole square, A square minus B square का फॉर्मूला लग गया यहाँ पर। अब यहाँ एक्सपेंड कर देंगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का जो फॉर्मूला होता है A square plus B square minus two A B, वही यूज करेंगे। तो three square plus two root two का whole square minus two A B, two into A means three into B, two root two whole upon, यहाँ पर हो जाएगा देखिए थ्री थ्री नाइन माइनस, अब टू रूट टू को यदि एक्सपेंड, अ, मल्टीप्लाई करेंगे टू टाइम्स तो टू टू जा फोर एंड टू ये एक और होगा तो फोर टू जा एट, मतलब कि नाइन माइनस एट हो जाएगा। अब यहाँ पर स्क्वायर कर देंगे तो मिलेगा क्या, थ्री थ्री जा नाइन प्लस यहाँ स्क्वायर किए थे हम एट आया था तो यहाँ पर हो जाएगा एट माइनस टू थ्री जा सिक्स एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो minus twelve root two whole upon nine minus eight is one, nine eight seventeen minus twelve root two. This is your answer. Okay, now question number two का third part, five minus three root fourteen whole upon seven plus two root fourteen. तो seven plus two root fourteen को ही रेशनलाइज करना है डिनोमिनेटर को, तो यहाँ पर सेवन प्लस दिया है तो seven minus two root fourteen से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में। तो हमने यहाँ seven minus two root fourteen से मल्टीप्लाई कर लिया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में। अब देखते हैं क्या आता है। देखिए यहाँ पर ये अलग अलग टर्म्स हैं, मतलब यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर या ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला नहीं लगेगा, डायरेक्टली आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पर डायरेक्टली मल्टीप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, पहले लिखिए फाइव, इसका जो फाइव है उसके बाद ब्रैकेट लगाइए और ये पूरा लिख दीजिए, मतलब कि seven minus two root fourteen. अब ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। फिर ये जो फाइव रखे थे यहाँ पर, तो जो बचा हुआ पार्ट था वो है माइनस थ्री रूट फोर्टीन, उसको यहाँ रखिए माइनस थ्री रूट फोर्टीन, और ब्रैकेट में फिर से ये पूरा जो रखे थे आप यहाँ पर वही फिर से यहाँ रख दीजिए। मतलब एक्चुअली हम कर क्या रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर कर रहे हैं फाइव से पहले दोनों मल्टीप्लाई करना है, मतलब फाइव से दोनों मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर, फिर उसके बाद हम माइनस थ्री रूट फोर्टीन से दोनों मल्टीप्लाई कर रहे हैं होल अपान, यहाँ पर तो पता ही है seven square minus this much square means seven square minus two root fourteen का होल स्क्वायर हो जाएगा ये। अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे ईच वन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव माइनस फाइव टू जा टेन रूट फोर्टीन, रूट के अंदर कोई भी चेंज नहीं होगा ये समझ लीजिए, केवल फाइव से मल्टीप्लाई होगा बाहर वाले नंबर से। ओके, माइनस यहाँ देखिए माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ सेवन का प्लस साइन है तो माइनस ही रहेगा, और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होगा ये, और रूट में तो फोर्टीन रहेगा ही रहेगा। अब यहाँ देखिए माइनस और निगेटिव, यहाँ दोनों तो निगेटिव है तो दोनों प्लस हो जाएंगे, फिर थ्री टू जा सिक्स, उसके बाद से देखिए रूट फोर्टीन रूट फोर्टीन आपको पता है क्या होगा, फोर्टीन हो जाएगा इंटू फोर्टीन, क्योंकि रूट फोर्टीन रूट फोर्टीन भी मल्टीप्लाई होगा, इतना हो जाएगा होल अपन। अब यहाँ पर सेवन स्क्वायर कितना होगा, फोर्टी नाइन माइनस यहाँ पर स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, देखिए इसका आएगा टू इंटू दो बार टू से करेंगे और फोर्टीन एक बार करेंगे बाहर निकलेगा तो, तो ये हो जाएगा टू जा फोर एंड फोर फोर्टीन जा, तो इसको एक बार और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। थर्टी फाइव माइनस देखिए यहाँ पर टेन रूट फोर्टीन है और minus twenty one root fourteen है, दोनों में निगेटिव लगा हुआ है, इसका मतलब कि दोनों को ऐड कर देंगे और निगेटिव साइन रहेगा, है ना। टेन और ट्वेंटी वन को केवल ऐड करेंगे, मतलब कि रूट के बाहर वाला जो ये नंबर दिए हुए हैं केवल उनको ही सॉल्व करते हैं। ओके, तो निगेटिव निगेटिव है, सेम साइन है, तो हम ऐड करते हैं, मतलब टेन प्लस ट्वेंटी वन कितना होगा, थर्टी वन, ये माइनस माइनस में हो जाएगा minus thirty one under root fourteen, ठीक है। और यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो फोर्टीन सिक्स जा एटी फोर, होल अपान, यहाँ forty nine minus fifty six करेंगे तो निगेटिव में कुछ आएगा, मतलब निगेटिव, और यहाँ हो जाएगा सेवन। देखिए थर्टी फाइव प्लस है यहाँ पर और एटी फोर यहाँ प्लस है, तो दोनों को ऐड कर देंगे, ये मिलेगा, तो हमें इतना मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखिए, यदि डिनोमिनेटर में निगेटिव है तो उसको हम हमेशा पॉजिटिव करके लिखते हैं, तभी वो सिंपल लगता है। ओके, तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे और न्यूमरेटर में भी कर देंगे माइनस वन से, तो क्या मिलेगा, देखिए ऊपर करेंगे तो मिलेगा हमें माइनस वन वन नाइन, ये प्लस था तो निगेटिव हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर देखिए प्लस हो जाएगा, plus thirty one root fourteen whole upon, यहाँ पर माइनस और माइनस मिलकर प्लस हो जाएगा और सेवन इंटू वन सेवन ही होता है। तो this is your right answer. Question number three, simplify. तो हमें इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने के लिए जो तरीका है वो क्या है, जो डिनोमिनेटर होता है उसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर देते हैं न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में। तो यहाँ करेंगे root ten minus root three से, यहाँ पर होगा root six minus root five से, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में root fifteen minus three root two से। उसके बाद सिंप्लीफाई करेंगे। चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि कैसे करते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पर सेवन रूट थ्री में मल्टीप्लाई कर लिया root ten minus root three से, और डिनोमिनेटर में भी ठीक वैसे किए हैं। अब यहाँ भी कर लेंगे root five root six minus root five से न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में कर लिए यहाँ पर, और यहाँ पर root fifteen minus three root two से यहाँ और यहाँ कर लिए। अब मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा देखिए सेवन यहाँ पर है केवल, और यहाँ पे वन है टेन में, तो ये तो सेवन ही रहेगा, square root three into ten मिलेगा, मतलब ये हो जाएगा थर्टी, करेक्ट, माइनस अब यहाँ देखिए सेवन इंटू यहाँ पे वन है तो सेवन ही रहेगा, और रूट थ्री रूट थ्री मिलके हो जाएगा थ्री, मतलब seven into three whole upon, यहाँ पर देखिए ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो डिनोमिनेटर में तो सेम तरीके से काम चलता है बिल्कुल, केवल A square minus B square करेंगे, मतलब रूट टेन का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, मतलब A square minus B square formula लग जाएगा यहाँ पर। फिर माइनस, यहाँ माइनस है एकदम, यहाँ पर जो साइंस है निगेटिव और पॉजिटिव, उसको यदि थोड़ा भी गलती की है तो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा, ये समझ लीजिए। यहाँ पर देखते हैं टू इंटू रूट सिक्स के पहले क्या है, वन है, तो टू ही रहेगा यहाँ पर, और रूट में फाइव इंटू सिक्स हो जाएगा, मतलब रूट थर्टी। अब यहाँ देखिए टू रूट फाइव से माइनस रूट फाइव में करना है, तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए टू इंटू और root five root five five हो जाएगा। तो देखिए ये माइनस से मल्टीप्लाई नहीं किया गया है, ये अलग है, ये पूरा ब्रैकेट में क्लोज है होल अपान, और यहाँ भी ब्रैकेट में क्लोज था। यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो रूट सिक्स का whole square minus root five का होल स्क्वायर माइनस, यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो थ्री इंटू वन तो थ्री ही रहेगा, रूट फिफ्टीन का जो बाहर क्या है वन है, और यहाँ देखिए root two into root fifteen हो जाएगा रूट थर्टी, यहाँ पर देखिए थ्री रूट टू से करेंगे माइनस थ्री रूट टू में तो ये स्क्वायर हो जाएगा एक्चुअली, मतलब कि माइनस ये थ्री थ्री जा नाइन एंड नाइन टू जा एटीन, ओके ये एटीन आएगा होल अपान, यहाँ पर देखिए स्क्वायर करेंगे A square minus B square, ये हो जाएगा रूट फिफ्टीन का whole square minus three root two का होल स्क्वायर, और थ्री रूट टू का होल स्क्वायर कितना आएगा, एटीन ही आएगा। चलिए यहाँ पर और सिंप्लीफाई करते हैं, ये तो वैसे रखेंगे seven root thirty minus seven three twenty one यहाँ हो जाएगा होल अपान, यहाँ सॉल्व करते हैं टेन माइनस थ्री आएगा, टेन माइनस थ्री कितना होता है सेवन, लिख देंगे seven minus two root thirty minus five two ten, यहाँ लिखेंगे टेन होल अपान, यहाँ पर सिक्स माइनस फाइव हो जाएगा मतलब वन आ जाएगा, माइनस यहाँ पर three root thirty minus eighteen whole upon, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा रूट फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे तो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन माइनस यहाँ पर एटीन हो जाएगा, ठीक है, थ्री रूट टू का स्क्वायर कितना होगा एटीन, क्योंकि थ्री थ्री जा नाइन और नाइन टू जा एटीन, ठीक है, तो फिफ्टीन माइनस एटीन लिख लेते हैं माइनस थ्री। यहाँ पर देखिए इन दोनों टर्म्स में से, मतलब कि ये पूरा ब्रैकेट में है, इन यहाँ पर सेवन रूट थर्टी से और ट्वेंटी वन में से दोनों में से सेवन माइनस सेवन जो है कॉमन हो सकता है, तो सेवन कॉमन कर लीजिए, सेवन कॉमन करेंगे तो मिलेगा root thirty minus seven three twenty one whole upon seven minus, यहाँ पर ये ब्रैकेट में है पूरा, ठीक है, तो माइनस से यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, वैसे ब्रैकेट अभी ओपन नहीं करेंगे, थोड़ा बाद में करेंगे, तो इसको लग देते हैं वैसे ही root thirty minus ten minus, यहाँ देखिए ये निगेटिव ना पॉजिटिव हो जाएगा, ये जो निगेटिव नीचे है ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो प्लस हो सकता है, ओके, तो इन दोनों को हम प्लस कर देंगे क्योंकि मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा, कहने का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है यहाँ पर बस, तो प्लस हो गया। और ये जो यहाँ से इन दोनों में से थ्री कॉमन ले सकते हैं, तो हम थ्री कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बचेगा, यहाँ बचेगा थर्टी रूट थर्टी माइनस, यहाँ थ्री कॉमन लेंगे एटीन में से तो थ्री नाइन थ्री सिक्स एटीन होता है, तो सिक्स हो जाएगा यहाँ पर होल अपान थ्री। कॉमन क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कैंसिल आउट होगा, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री वन जा थ्री, यहाँ भी सेवन वन जा सेवन और सेवन वन जा सेवन। अब ये सिंपल हो गया, इसको आसानी से हम सब्ट्रैक्ट या ऐड कर सकते हैं। कैसे, चलो लिखते हैं इसको फिर से। तो रूट थर्टी माइनस थ्री हो गया ये, माइनस यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये होगा टू रूट थर्टी और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यही सब माइनस प्लस को ध्यान रखना है कि कहाँ पर प्लस हो रहा है कहाँ माइनस हो रहा है, नहीं तो गलत होने का बहुत ज़्यादा चांस है। प्लस रूट थर्टी, माइनस सिक्स, क्योंकि यहाँ प्लस साइन था तो साइन वही रहेगा, माइनस ही रहेगा। ओके, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, रूट थर्टी और रूट थर्टी और रूट थर्टी, ये तीन टर्म्स सेम सिमिलर हैं, ये और ये और ये, इन तीनों को एक साथ सॉल्व करेंगे। मतलब यहाँ पर देखिए इसके पहले वन है, रूट थर्टी के पहले क्या है, वन है, और यहाँ पे क्या है, माइनस टू है, और यहाँ पे क्या है, वन है, और ये, ये प्लस में है और ये प्लस में है। यदि हम इसको और इसको ऐड करेंगे तो टू रूट थर्टी होगा और प्लस में होगा, और ये माइनस टू रूट थर्टी है। इसका मतलब कि ये, ये और ये दोनों तीनों मिलकर कैंसिल आउट हो जाएंगे। जो बचेगा वो केवल बचेगा minus three plus ten minus six. तो यदि माइनस सिक्स और माइनस थ्री को सॉल्व करें तो मिलेगा माइनस नाइन, और ये प्लस टेन ऐड करेंगे, देखिए माइनस नाइन और प्लस टेन आपको पता है क्या होगा, वन होगा, तो इसका आंसर आएगा वन। क्या बात है, मतलब आप देख रहे हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर,
सिंप्लीफाई, इस एक्सप्रेशन को हमें सिंप्लीफाई करना है। देखिए सिंप्लीफाई करने का जो बेस्ट तरीका यहाँ पर है वो है कि इस टर्म को सिंप्लीफाई कर दें हम, उसके बाद से ऐड कर दें। मतलब कि one upon root four plus root five है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, फिर प्लस ये जो टर्म है उसको भी सिंप्लीफाई करेंगे। तो करना क्या होगा इन सभी में, डिनोमिनेटर के कंजुगेट से मल्टीप्लाई करना होगा न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में, है कि नहीं, यही तो करते हैं। डिनोमिनेटर में से जो रूट है वो हट जाए तो फिर सिंपल हो जाएगा, तो केवल रूट हटाना ही है डिनोमिनेटर में से, ठीक है। तो कैसे करेंगे, केवल root four minus root five से न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, और यहाँ पर root five minus root six से, यहाँ पर root six minus root seven से, और यहाँ पर root seven minus root eight से, और यहाँ पर root eight minus root nine से। और फिर हमें आंसर जो आएगा उसको और सिंपल करेंगे और सिंपल करेंगे और सिंपल करेंगे, अब फाइनली हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले हम इनके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, तो क्या मिलेगा हमें वो लिख लेते हैं यहाँ पर। तो हमने डिनोमिनेटर्स के कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लिया है यहाँ पर। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए यहाँ पर वन से न्यूमरेटर में तो वन से मल्टीप्लाई करना है तो वही रहेगा, means root four minus root five ही यहाँ होगा। लेकिन डिनोमिनेटर में देखिए रूट फोर है और plus root five, root four minus root five, मतलब ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला लग जाएगा यहाँ पर, और A square minus B square कर लेंगे, मतलब रूट फोर का स्क्वायर और रूट फाइव का स्क्वायर, तो root four square minus root five square हो जाएगा। प्लस सिमिलरली हर जगह कर लेंगे ऐसे ही। तो हमने यहाँ पर स्क्वायर कर लिया सबके डिनोमिनेटर्स में। अब यहाँ पर स्क्वायर करके सॉल्व कर लेंगे। अब देखते हैं क्या मिलता है। यहाँ मिलेगा देखिए root four, root four minus root five whole upon, देखिए यहाँ पर रूट फोर का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, और रूट फाइव का स्क्वायर फाइव होगा, तो फोर माइनस फाइव, तो डायरेक्टली हम यहाँ पर माइनस वन लिख सकते हैं, राइट। तो क्यों ना हम माइनस वन ही लिखें।
ये हो जाएगा माइनस वन प्लस यहाँ भी देखिए फाइव माइनस सिक्स आएगा और यहाँ भी माइनस वन होगा, अपान माइनस वन होगा यहाँ भी, क्योंकि seven minus eight is minus one, plus यहाँ भी होगा देखिए root eight minus root nine whole upon eight minus nine is minus one. Clear. अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब समझिएगा ध्यान से। यहाँ माइनस वन होने के कारण हम न्यूमरेटर में लगा सकते हैं, मतलब कि माइनस वन से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये निगेटिव डिनोमिनेटर का खत्म हो जाएगा और हमारा जो निगेटिव है वो ऊपर चला जाएगा, मतलब कि हो जाएगा minus of root four minus root root five. यहाँ भी वैसे करेंगे तो माइनस हो जाएगा यहाँ पर, यदि न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, और ब्रैकेट में इसको लिख लीजिए, यहाँ भी हो जाएगा माइनस और डिनोमिनेटर में प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा ब्रैकेट में root six minus root seven minus, यहाँ माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में तो मिलेगा minus of root seven minus root eight, यहाँ हो जाएगा minus of root eight minus root nine. अब यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस से मल्टीप्लाई करके ओपन करेंगे तो यहाँ हो जाएगा माइनस रूट फोर और देखिए माइनस माइनस ही हो जाएगा प्लस हो जाएगा प्लस रूट फाइव, यहाँ माइनस रूट फाइव, देखिए यहाँ पर माइनस, यहाँ पर ये इसकी वैल्यू लिख सकते हैं यहाँ पर माइनस टू, और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा देखिए यहाँ प्लस रूट फाइव है, यहाँ पर माइनस रूट फाइव है, कैंसिल आउट हो जाएगा, plus root six minus root six cancel हो जाएगा, plus root seven minus root seven, plus root eight minus root eight, तो यहाँ तक तो कैंसिल हो गया, प्लस रूट नाइन, तो प्लस रूट नाइन की वैल्यू जो होती है थ्री होती है, तो माइनस टू प्लस थ्री कितना होगा वन, तो one is your simplified version of this expression, मतलब इसकी पूरी वैल्यू जो है वन आएगी। <laughs> तो ऐसे एक्सप्रेशन यदि आपको एग्जाम में कभी पूछ दे तो करना क्या है, देखिए क्या हुआ है, थोड़ा सा शॉर्टकट तरीका समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो फोर है और ये जो नाइन है, केवल इन्हीं को सॉल्व करके माइनस किया गया है, मतलब कि अ, ये जो भी होगा, अ, रू-, अ, रूट नाइन कितना होता है, थ्री होता है, और रूट फोर कितना होता है, टू होता है। इन दोनों को माइनस कर दीजिए, जो आंसर आएगा वो यही आएगा। This is a shortcut trick. Okay, तो ऐसे given a and b are rational numbers, find a and b if 3 minus root 5 whole upon 3 plus 2 root 5 is equal to minus 19 upon 11 plus a root 5।
Now question 5,
तो इतना बराबर इतना दिया हुआ है, तो पूछ रहा है कि ए की वैल्यू बताइए, और ए और बी हैं क्या, ए और बी Rational Numbers हैं, ठीक है, हम फाइंड कर लेंगे। कैसे फाइंड करेंगे, क्या होना चाहिए यहाँ पर, देखिए यहाँ जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है three minus root five upon three plus two root five, हमें इसको सिंप्लीफाई करके इस फॉर्म में लाना होगा। यदि इस फॉर्म में ला देंगे तो हम कंपेरिजन करके आसानी से ए की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। ये एक इक्वेशन है, ओके, तो हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में सिंप्लीफाई करेंगे पहले, मतलब three plus two root five को मल्टीप्लाई कर देंगे इसके कंजुगेट से, तो दोनों में करना पड़ेगा, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी। तो हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर लिया, राइट हैंड साइड में ठीक वैसे ही उतारते जाएंगे, तो यहाँ मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है, थ्री इंटू थ्री हो जाएगा नाइन, फिर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें भी तो हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स और ये निगेटिव में आएगा सिक्स रूट फाइव। ठीक है, हमने थ्री से दोनों में मल्टीप्लाई कर लिया तो इतना आ गया। फिर माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में, मतलब कि minus five into three is minus three root five. फिर देखिए माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू रूट फाइव में, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा पहले, उसके बाद रूट फाइव से रूट फाइव हो जाएगा फाइव और फाइव टू जा टेन, मतलब कि प्लस टेन होल अपान। यहाँ पर देखिए ये a square minus b square का फॉर्मूला लग जाएगा यहाँ पर, मतलब कि three square minus two root five का होल स्क्वायर, क्योंकि a plus b a minus b होता है तो a square minus b square. अब यहाँ सिंप्लीफाई करते हैं तो नाइन और टेन को सॉल्व करेंगे तो मिलेगा नाइनटीन, और देखिए माइनस और माइनस दोनों में निगेटिव है और रूट फाइव रूट फाइव है तो मतलब कि सॉल्व कर सकते हैं। तो रूट फाइव के जो कोफिशिएंट है मतलब थ्री और सिक्स, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो मिलेगा minus nine root five. Okay, तो ये सिंप्लीफाई हो गया इतना होल अपान, यहाँ सॉल्व करते हैं थ्री तो नाइन हो जाएगा माइनस, यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा टू टू जा फोर एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी। उसके बाद राइट साइड का एक्सप्रेशन उतार लेंगे ऐसे ही, minus nineteen upon eleven plus a root five. अब यहाँ पर हमारा एक्सप्रेशन कुछ ऐसा बनने वाला है, देखिए कैसे। इट इम्प्लाइज, देखिए नाइन माइनस ट्वेंटी जो है इलेवन आएगा, माइनस इलेवन, और माइनस इलेवन को यदि सेपरेट करेंगे इन दोनों में तो मिलेगा पहला expression nineteen upon minus eleven, तो माइनस इलेवन को माइनस यहाँ लगा दीजिए माइनस इलेवन। फिर दूसरा वाला जो हम सेपरेट करेंगे माइनस इलेवन को इस पे, तो ये हो जाएगा प्लस, क्योंकि माइनस यहाँ पर ऑलरेडी रहेगा माइनस इलेवन, और यहाँ सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा plus nine root five upon ये हो जाएगा इलेवन, ऐसा हो गया, is equal to minus nineteen upon eleven plus a root five. अब आप देख रहे हैं कंपेरिजन करेंगे यदि, मतलब यहाँ पे कंपेरिजन क्यों कर पाएंगे, क्योंकि देखिए some some expression is equal to some expression, ये दोनों इक्वल तभी होंगे जब, जब ये वाला एक्सप्रेशन और ये वाला एक्सप्रेशन इक्वल हो और ये जो एक्सप्रेशन है और ये जो एक्सप्रेशन है एग्जैक्टली इक्वल हो, तभी ये दोनों इक्वल होंगे। तो इसके कारण से हम कर, लिख सकते हैं कि on comparing it implies a is equal to nine upon eleven. On comparing, तो कंपेयर करने पर हमें नाइन अपान इलेवन वैल्यू मिल गई है ए की, और यही हमें फाइंड करना था। This is your answer for this part. Now the second part of question five, Root two plus root three whole upon three root two minus two root three is equal to a minus b root six. यहाँ पर ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी है, तो यहाँ भी रेशनलाइज करेंगे इसके डिनोमिनेटर को और सिंपल कर लेंगे a minus something plus something के फॉर्म में, और फिर हम कंपेरिजन करेंगे और सॉल्व करेंगे। तो let us do that. तो यहाँ पर three root two minus two root three numerator में और डिनोमिनेटर में इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लिया हमने प्लस करके, ओके, केवल प्लस करना है और मल्टीप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, देखिए हम मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे पहले पहले थ्री रूट टू में, तो मिलेगा आपको सिक्स, क्योंकि रूट टू और रूट टू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और टू थ्री जा सिक्स। फिर रूट टू से करेंगे इसमें तो हो जाएगा यहाँ पर प्लस टू, और रूट के अंदर होगा, देखिए रूट के अंदर यहाँ पर है और रूट यहाँ थ्री है, तो रूट के अंदर हो जाएगा सिक्स, ठीक है। फिर प्लस यहाँ देखिए प्लस रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में, मतलब कि plus root three into three root two, मतलब कि थ्री तो नंबर है तो थ्री ऐसे ही रह जाएगा यहाँ पर Rational नंबर, और इरेशनल्स को मल्टीप्लाई करेंगे रूट के अंदर तो ये हो जाएगा थ्री रूट सिक्स, क्लियर यहाँ पर। फिर प्लस ये रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो रूट थ्री और रूट थ्री मिलकर हो जाएगा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, मतलब कि प्लस सिक्स ऐसा मिल जाएगा होल अपान। यहाँ पर देखिए ए माइनस बी है और ये ए प्लस बी है तो a square minus b square simple, तो यहाँ हो जाएगा थ्री रूट टू का whole square minus two root three का whole square is equal to यहाँ पे हो जाएगा a minus b root six. अब यहाँ सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए सिक्स और सिक्स कितना हो जाएगा twelve plus two root six और थ्री रूट सिक्स, ये हो जाता है five root six whole upon, यहाँ स्क्वायर कर देंगे थ्री थ्री जा नाइन और नाइन टू जा एटीन, तो ये हो जाएगा एटीन माइनस टू टू जा फोर एंड फोर थ्री जा ट्वेल्व, एटीन माइनस ट्वेल्व करेंगे तो क्या मिलेगा six equal to a minus b root six. अब यहाँ सिक्स को अलग अलग सेपरेट कर लेंगे तो यहाँ मिलेगा twelve upon six plus five root six upon six is equal to a minus b root six. Six one जा सिक्स एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा two plus five upon six root six is equal to a minus b root six. एक और बात समझिएगा, यहाँ पर प्लस दिया हुआ है और यहाँ पर माइनस है, तो हमें यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस है तो यहाँ भी माइनस लाना होगा, और माइनस लाने के लिए, लाने के लिए क्या करेंगे समझिएगा ध्यान से, टू माइनस यहाँ पर माइनस रखेंगे तो हमें ब्रैकेट में भी माइनस लेना पड़ेगा, माइनस, और यहाँ लिख देंगे वही five upon six root six.
is equal to A minus B root six. अब कंपेरिजन कर सकते हैं, तो यहाँ पर कंपेरिजन करेंगे तो ए is equal to क्या आएगा, टू आएगा, और बी is equal to क्या आएगा, देखिए बी is equal to ठीक वही है, ये रूट सिक्स, रूट सिक्स को छोड़ेंगे, मतलब यहाँ पे रूट सिक्स को छोड़ेंगे और मिलेगा आपको ये वाला टर्म, मतलब कि माइनस फाइव अपॉन सिक्स मिल जाएगा आपको बी। तो on comparing A is equal to two and B is equal to minus five upon six, these are the values of A and B. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर थर्ड में यहाँ पर जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है इसमें सेवन माइनस रूट फाइव यहाँ है और यहाँ पर सेवन प्लस रूट फाइव है, मतलब कि इन दोनों को सिंप्लीफाई करने के लिए यदि हम एलसीएम ले लें यहाँ पर तो बहुत आसान हो जाएगा। मतलब चलिए पहले लेफ्ट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करते हैं, तो उसके लिए हमें एलसीएम लेना होगा इन दोनों का, तो इन दोनों का जो एलसीएम होगा वो उन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद मिल जाएगा। ये आपका एलसीएम हो गया। अब सेवन माइनस रूट फाइव से डिवाइड करेंगे इन दोनों में तो सेवन माइनस रूट फाइव ये कैंसिल आउट हो जाएगा और सेवन प्लस रूट फाइव बचेगा, और इसी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं न्यूमरेटर में, तो न्यूमरेटर में वही है जो यहाँ पर है, तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा, है कि नहीं। तो लिख सकते हैं यहाँ पर सेवन प्लस रूट फाइव का होल स्क्वायर, देखिए माइनस लिखेंगे यहाँ पर, उसके बाद सेवन प्लस रूट फाइव से डिवाइड करेंगे इसमें तो ये मिलेगा, ये ख-, खत्म हो जाएगा और सेवन माइनस रूट फाइव मिलेगा, और सेवन फाइव रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में सेवन माइनस रूट फाइव में, तो दोनों सेम है तो स्क्वायर हो जाएगा whole square is equal to, इसको तो ऐसे उतार लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे और यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो क्या मिलेगा, ठीक है, इतना मिल जाएगा होल अपान, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ए माइनस बी है और ए प्लस बी है, तो A, A square minus B square हो जाएगा, और यहाँ पर तो ये राइट हैंड साइड को उतार ही देंगे ऐसे ही। अब यहाँ सॉल्व करते हैं, देखिए ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा, ब्रैकेट ओपन होगा तो क्या होगा, यहाँ पर 49 प्लस 5 थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा 54, यहाँ पर सॉल्व करते हैं प्लस सेवन टू जा फोर्टीन रूट फाइव, यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करेंगे, देखिए माइनस ये दोनों को ऐड कर दीजिए तो 54 ही मिलेगा, तो माइनस फिफ्टी फोर हो जाएगा यहाँ पर, और माइनस से मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर तो प्लस हो जाएगा, तो प्लस और सेवन टू जा फोर्टीन, ये मिल जाएगा फोर्टीन रूट फाइव, इतना मिलेगा होल अपान, यहाँ पे स्क्वायर कर दीजिए तो ये मिलेगा forty nine minus root five का स्क्वायर होगा five is equal to A plus seven upon eleven B root five. अब यहाँ पर देखिए फिफ्टी फोर और माइनस फिफ्टी फोर कैंसिल आउट हो जाएंगे, और यहाँ पर है फोर्टीन रूट फाइव और प्लस फोर्टीन रूट फाइव तो ट्वेंटी एट रूट फाइव हो जाएगा ये न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा forty nine minus five is forty four is equal to A plus seven upon eleven B root five.
तो यहाँ पर कुछ कैंसिल आउट कर लीजिए, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट होता है और फोर इलेवन जा फोर्टी फोर। तो हमें मिलेगा एक्सप्रेशन यहाँ पर seven upon eleven root five is equal to A plus seven upon eleven B root five. देखिए कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ पर प्लस करके यहाँ जीरो कर सकते हैं, zero plus this is equal to A plus seven upon eleven B root five. अब आपको वैल्यू मिल रही होगी कि ए और बी का वैल्यू क्या होना चाहिए, तो ए की वैल्यू होगी जीरो और बी की वैल्यू होगी वन, क्योंकि seven upon eleven root five तो यहाँ पर है ही, तो यहाँ पर वन होना चाहिए, मतलब वन इंटू हुआ है, वन से मल्टीप्लाई हुआ है यहाँ पर, इसीलिए बी का वैल्यू हो जाएगा one. We get A is equal to zero and B is equal to one. Clear?
Question number 6,
If seven plus three root five upon three plus root five minus seven minus three root five upon three minus root five is equal to p plus q root five, find the value of p and q where p and q are rational numbers. सबसे पहले हम इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करेंगे और उसको बदलेंगे समथिंग प्लस समथिंग, ओके, मतलब ऐसा आना चाहिए। देखिए जब भी डिनोमिनेटर में थ्री प्लस रूट फाइव और three minus root five means opposite sign वाले कंजुगेट हों तो केवल एलसीएम लेना ही बेहतर होगा, मतलब कि यहाँ पर एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो आसानी से और सही से छोटे में ही सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए एलसीएम लेंगे हम थ्री प्लस रूट फाइव और थ्री माइनस रूट फाइव का, और वह मिलेगा दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद। तो हमारा एलसीएम हो जाएगा इतना। अब देखिए यहाँ पर थ्री प्लस रूट फाइव से डिवाइड करेंगे इसमें तो थ्री प्लस रूट फाइव यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा और ये बचेगा थ्री माइनस रूट फाइव, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में, मतलब seven plus three root five में मल्टीप्लाई कर लेंगे। माइनस, देखिए थ्री माइनस रूट फाइव से डिवाइड करेंगे इसमें तो थ्री माइनस रूट फाइव ये कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा इतना, इससे मल्टीप्लाई करेंगे इसमें और राइट हैंड साइड को एज इट इज उतार देंगे। अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में, फिर प्लस थ्री रूट फाइव से दोनों दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए ध्यान से, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन से माइनस रूट फाइव में करेंगे तो मिलेगा माइनस सेवन रूट फाइव। अब देखिए थ्री रूट फाइव से करेंगे थ्री में, मतलब कि थ्री थ्री जा नाइन और नाइन रूट फाइव मिल जाएगा, प्लस नाइन रूट फाइव। अब देखिए थ्री रूट फाइव से करेंगे रूट फाइव में तो रूट फाइव रूट फाइव हो जाएगा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन इतना मिल जाएगा हमें मल्टीप्लिकेशन करने पर। यहाँ पर माइनस, देखिए यहाँ माइनस रहेगा तो ब्रैकेट जरूर लगाएंगे। अब यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फिर सेवन से करेंगे रूट फाइव में तो मिलेगा प्लस सेवन रूट फाइव। अब देखिए माइनस थ्री रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री में तो मिलेगा माइनस नाइन रूट फाइव। अब करेंगे माइनस थ्री रूट फाइव से प्लस रूट फाइव में तो ये root five root five five हो जाएगा, फाइव से फिफ्टीन मीन्स माइनस फिफ्टीन।
होल अपान यहाँ देखिए ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो A square minus B square हो जाएगा यहाँ पर, मतलब कि थ्री थ्री या नाइन माइनस रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फाइव ही आएगा, मतलब nine minus nine minus five आ जाएगा। यहाँ पर राइट हैंड साइड में ऐसे उतार लेंगे p plus q root five. अब यहाँ पर माइनस मल्टीप्लाई करेंगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे सिंप्लीफाई करते हुए, तो यहाँ पर सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ट्वेंटी वन माइनस फिफ्टीन कितना होगा, सिक्स। देखिए माइनस सेवन रूट फाइव और प्लस नाइन रूट फाइव, इन दोनों को एक साथ सॉल्व कर सकते हैं, तो नाइन और माइनस सेवन हो जाएगा टू, तो हो जाएगा प्लस टू रूट फाइव, मतलब इतना वैल्यू आ जाएगी इसकी। माइनस यहाँ ब्रैकेट ओपन भी करेंगे और माइनस मल्टीप्लाई भी करेंगे, तो सॉल्व भी करते हैं। ट्वेंटी वन माइनस फिफ्टीन कितना होगा, सिक्स, तो माइनस सिक्स हो जाएगा ये। फिर इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो माइनस टू रूट फाइव आएगा, है कि नहीं। देखिए यहाँ प्लस में है सेवन रूट फाइव और यहाँ माइनस नाइन रूट फाइव है, तो आएगा two root five, minus root five आएगा, और माइनस से मल्टीप्लाई भी कर देंगे तो ये हो जाएगा plus two root five. Okay, तो इतना सिंप्लीफाई करने पर आ जाएगा ऊपर वाले को होल अपान, नीचे होगा nine minus five means four is equal to p plus q root five. देखिए सिक्स और सिक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर टू रूट फाइव और टू रूट फाइव ऐड कर देंगे तो फोर रूट फाइव हो जाएगा, upon four is equal to p plus q root five. अब यहाँ पर फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, केवल रूट फाइव बचेगा। It implies root five is equal to p plus q root five. तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर तो कुछ टर्म है नहीं, तो जीरो ऐड कर दीजिए, जीरो प्लस रूट फाइव, मतलब इसको लिख सकते हैं हम ऐसे भी, zero plus root five is equal to p plus q root five. On comparing we will get p is equal to zero and q is equal to one, क्योंकि यहाँ पर हम वन ले सकते हैं। तो यही आपका आंसर है। Question number seven, rationalize the denominator of the following and hence evaluate by taking root 2 is equal to 1.414, root 3 is equal to 1.732 up to 3 places of decimal. तो सबसे पहले इसके डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है और रेशनलाइज करने के बाद जो सिंपल मिल जाएगा एक्सप्रेशन उसमें रूट टू की वैल्यू पुट करके या रूट थ्री की वैल्यू पुट करके जैसा होगा वैसे हम कैलकुलेट कर लेंगे। चलिए पहले पहले इसको रेशनलाइज करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेंगे न्यूमरेटर में इसके कंजुगेट से, मतलब टू माइनस रूट टू से, और नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे टू माइनस रूट टू से। तो न्यूमरेटर में क्या मिलेगा, देखिए रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा two root two minus root two से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो मिलेगा two. Okay, root two into root two is two whole upon, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे देखिए ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो A square minus B square means two square minus root two का स्क्वायर। अब यहाँ क्या हो जाएगा, देखिए इन दोनों में से टू कॉमन ले लीजिए, यदि कॉमन लेंगे तो मिलेगा हमें रूट टू यहाँ पर और माइनस यहाँ पे वन मिलेगा, होल अपान यहाँ पर देखिए फोर हो जाएगा, ये टू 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 जा फोर माइनस यहाँ पे टू हो जाएगा, तो यहाँ मिलेगा टू और ये हो जाएगा root two minus one whole upon, देखिए four minus two is two, cancel हो जाएगा यहाँ पर, और फाइनली आपको मिलेगा केवल रूट टू माइनस वन। अब यहाँ पर रूट टू की वैल्यू पुट कर देंगे, on putting the value of root two we will get one point four one four, तो one point four one four minus one, यदि हम माइनस करेंगे तो मिलेगा zero point four one four and this will be your answer. अब इसका सेकंड पार्ट करते हैं, तो यहाँ पर भी रेशनलाइज करेंगे डिनोमिनेटर को, तो मिलेगा one into root three minus root two, इसका कंजुगेट मल्टीप्लाई कर लेंगे अपान यहाँ पर कंजुगेट से भी, तो न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में मल्टीप्लाई कर दिया हमने, तो यहाँ पर क्या मिलेगा, देखिए न्यूमिनेटर में तो उतना ही मिलेगा root three minus root two whole upon, यहाँ पर देखिए ये ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो A square minus B square means यहाँ पर थ्री माइनस टू ही मिलेगा, है ना, स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा। यहाँ पर फाइनली मिलेगा हमें root three minus root two, क्योंकि three minus two is one, तो उसको हम हटा सकते हैं, तो root three minus root two है। अब यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे, तो वैल्यू पुट करेंगे, रूट थ्री का वैल्यू यहाँ है one point seven three two minus root two की वैल्यू यहाँ से लेंगे one point four one four, minus करेंगे, देखिए यहाँ पर मिलेगा एट और यहाँ बचा टू वन और यहाँ है seven minus four is three point zero, zero point three one eight, ये हमारा आंसर होगा।
Question number 8,
If a is equal to two plus root three then find the value of a minus one upon a. देखिए यहाँ पर बहुत आसान है यदि सोचेंगे इस तरीके से, तो ए की वैल्यू दे दी है टू प्लस रूट थ्री, तो यहाँ पर ए की जगह तो पुट कर सकते हैं, लेकिन वन अपन ए के जगह पर यदि पुट करेंगे तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। क्या करना है, सबसे पहले ए की वैल्यू दिया हुआ है तो हमको वन अपन ए की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। Given that a is equal to two plus root three, ये हमारे पास दिया हुआ है, तो हम वन अपान ए फाइंड कर लेंगे, इसलिए one upon a is equal to one upon two plus root three. यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है उसको रेशनलाइज कर लेंगे, तो टू माइनस रूट थ्री से न्यूमिनेटर में और टू माइनस रूट थ्री से डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे।
तो यहाँ हो जाएगा two minus root three numerator में अपान, यहाँ सॉल्व करेंगे तो फोर माइनस थ्री आएगा क्योंकि A square minus B square हो जाएगा, मतलब कि four minus three is one, मतलब मिलेगा टू माइनस रूट थ्री। मतलब यहाँ पर क्या हो गया कि टू प्लस रूट थ्री है तो टू माइनस रूट थ्री आ गया वन अपान ए की value. So A minus one upon A is equal to, इसी की वैल्यू फाइंड करनी है ना, तो यहाँ पुट करेंगे। ए की वैल्यू है टू प्लस रूट थ्री, तो लिख देंगे टू प्लस रूट थ्री, फिर माइनस करना है, ब्रैकेट में ले लेंगे वन अपान ए की वैल्यू, वन अपान ए की वैल्यू इतना है तो ब्रैकेट में लिखेंगे टू माइनस रूट थ्री। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे और माइनस से मल्टीप्लाई करते हुए तो मिलेगा टू प्लस रूट थ्री, देखिए माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू, फिर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस रूट थ्री। अब जो अपोजिट साइन वाले नंबर होंगे कैंसिल आउट हो जाएंगे, मीन्स टू माइनस टू, यहाँ रूट थ्री और रूट थ्री को ऐड करेंगे तो टू रूट थ्री होगा। This is your answer. So
Question number 9, if x is equal to 1 minus root two, find the value of x minus 1 upon x whole to the power 4। यहाँ पर x की वैल्यू दिया हुआ है 1 माइनस रूट टू, x की वैल्यू 1 माइनस रूट टू दिया हुआ है, तो सबसे पहले फाइंड कर लेंगे 1 अपान एक्स। तो 1 अपान एक्स होगा 1 upon 1 minus root two, तो इसको रेशनलाइज कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर 1 प्लस रूट टू से, और डिनोमिनेटर में भी कर लेंगे 1 प्लस रूट टू से। क्या मिलेगा, ऊपर मिलेगा 1 प्लस रूट टू, नीचे मिलेगा 1 square means 1 minus root two का स्क्वायर मीन्स 2, मीन्स माइनस मिल जाएगा, minus of 1 plus root two इतना आएगा, मीन्स 1 अपन एक्स की वैल्यू इतना आ गई। अब हमें फाइंड करना है वैल्यू इसका, तो so value of x minus one upon x whole to the power क्या है 4। तो पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ब्रैकेट के अंदर देखिए एक्स, एक्स की वैल्यू कितना है 1 माइनस रूट टू, तो 1 माइनस रूट टू माइनस, देखिए माइनस कर रहे हैं और यहाँ भी माइनस में दिया हुआ है पहले से ही, ये प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा 1 प्लस रूट टू, है कि नहीं, ऐसा हो जाएगा। होल टू दी पावर क्या है 4, देखिए रूट टू और रूट टू कैंसिल हो गया यहाँ पर क्योंकि ये दोनों अपोजिट साइन के हैं, और 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा 2, टू टू दी पावर 4, मतलब कि 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 4 टाइम्स, टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, मतलब इसका आंसर हो जाएगा 16।
Question number 10, if x is equal to 5 minus two root six, find the value of x square plus one upon x square. सबसे पहले क्या करेंगे हम, x की वैल्यू दी हुई है यहाँ पर कितना 5 माइनस टू रूट सिक्स, हम क्या करेंगे 1 अपान एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे पहले पहले। So 1 upon x is equal to 1 upon 5 minus two root six, numerator में डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे इसके कंजुगेट से क्योंकि हमें इसको रेशनलाइज करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा 5 प्लस टू रूट सिक्स, डिनोमिनेटर में भी कर लेंगे 5 प्लस टू रूट सिक्स, देखिए न्यूमरेटर में तो उतना ही मिलेगा five plus two root six, denominator में क्या होगा, स्क्वायर कर देंगे, मतलब फाइव का स्क्वायर माइनस यहाँ पर हो जाएगा टू रूट सिक्स का स्क्वायर, क्योंकि a plus a minus b है और ए प्लस बी है तो इस a square minus b square हो जाएगा। यहाँ पर मिलेगा आपको five plus two root six, केवल यही मिलेगा। क्यों? क्योंकि फाइव स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव माइनस देखिए टू टू जब फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो twenty five minus twenty four is one, तो इसीलिए अपान वन आएगा, तो हम वन लिखना नहीं चाहते, तो हमारा आंसर इतना ही रहेगा five plus two root six. मतलब कि केवल यहाँ पर जो साइन निगेटिव है यहाँ पर पॉजिटिव हो गया है वन अपान एक्स करने पर। अब हमें फाइंड करना है value x square plus one upon x square की, तो कैसे करेंगे? We know that x plus one upon x का जब होल स्क्वायर करते हैं तो क्या मिलता है, तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर फॉर्मूले से आप याद कर सकते हैं इसको। ये होता है x square plus one upon x square plus two a b, two into x into one upon x होता है। ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाता है तो केवल टू बचता है। तो हम चाहते हैं यहाँ पर केवल टू लिखना, क्योंकि और सब तो कैंसिल्ड है, केवल टू रहेगा। मतलब कि इसका जो एक्सपेंशन होता है x plus one upon x का होल स्क्वायर का, तो वो ये होता है x square plus one upon x square plus two. एकदम इसको याद कर लीजिए आप। तो हमें वैल्यू फाइंड करना है इतने का, इसको फाइंड करना है। जब इसको फाइंड करना है तो ये जो टू है उसको हम लेफ्ट साइड में ट्रांसपोज कर सकते हैं। यदि हम टू को लेफ्ट साइड में ट्रांसपोज करेंगे तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी। इट इम्प्लाइज इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए टू को माइनस करेंगे इसमें से, मतलब कि पहले लिख लेते हैं वो x plus one upon x का होल स्क्वायर माइनस टू, यही करना है। अब यहाँ एक्स की वैल्यू क्या है, five minus two root six, यहाँ रख देंगे। यहाँ देखिए हमें करना है, यहाँ प्लस है, तो प्लस ब्रैकेट में लिखेंगे five plus two root six और इसका होल स्क्वायर है, फिर माइनस टू है। अब देखिएगा यहाँ पर अंदर क्या हो जाएगा, ये होगा five minus two root six, bracket open करेंगे तो यहाँ पर प्लस से मल्टीप्लाई होगा दोनों में, तो ये तो उतना ही रहेगा five plus two root six और होल स्क्वायर माइनस टू ऐसा होगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर टू रूट सिक्स और यहाँ पर माइनस टू रूट सिक्स है, तो दोनों अपोजिट साइन के हैं, कैंसिल आउट हो जाएगा। फाइव प्लस फाइव कितना होगा, टेन हो जाएगा, और टेन का स्क्वायर है यहाँ माइनस टू, कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस टू मीन्स कितना, ninety eight. Ninety eight is your answer for this question.
Question number 11, if p is equal to 2 minus root 5 whole upon 2 plus root 5 and q is equal to 2 plus root 5 upon 2 minus root 5, find the value of.
तो यदि p की वैल्यू दिया हुआ है, q की वैल्यू दिया हुआ है, तो फाइंड करना है p plus q, p minus q and p square plus q square and p square minus q square. तो सबसे पहले जो p का वैल्यू दिया हुआ है हम इसके डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे और छोटा बनाएंगे, और q का भी ठीक वैसे ही करेंगे, इसके डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करेंगे और छोटा बनाएंगे, उसके बाद उसकी वैल्यू यहाँ पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे। लेकिन इस केस में देखिए p square plus q square और यहाँ p square minus q square, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेशल तरीके से सॉल्व करेंगे। ओके, तो वन बाई वन सबको करते हैं, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल p को सिंप्लीफाई करते हैं। तो we have p is equal to two minus root five upon two plus root five. Two plus root five है, सबसे पहले इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लेंगे सिंप्लीफाई करने के लिए। ये न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर लेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा ये, तो टू माइनस रूट फाइव का होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम टर्म्स हैं, होल अपान देखिए यहाँ पर ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो a square minus b square means two square minus root five का होल स्क्वायर। यहाँ पर एक्सपेंड कर देंगे तो मिलेगा देखिए four two square, okay two square means four और होता है प्लस रूट फाइव का square means five minus two a b, two a b मतलब two into two, two into two into root five, ठीक है, टू ए बी हो गया, होल अपान यहाँ पर देखिए स्क्वायर कर देंगे तो फोर, फोर माइनस ये रूट फाइव से रूट हट जाएगा या और मिल जाएगा फाइव। थोड़ा सा और सिंपल करेंगे तो मिलेगा हमें देखिए नाइन, यहाँ मिल जाएगा nine minus four root five, ठीक है, whole upon four minus five is minus one. तो हमें फाइनली पी की वैल्यू मिल चुकी है यहाँ पर। इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर में यदि माइनस वन से मल्टीप्लाई करें और न्यूमरेटर में भी माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये फाइनली हो जाएगा डिनोमिनेटर पॉजिटिव और मिलेगा हमें minus nine, minus nine plus four root five. तो हमें p की वैल्यू मिल चुकी है minus nine plus four root five. Similarly हम फाइंड करेंगे q की वैल्यू, तो यहाँ भी वैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे इसके कंजुगेट से टू माइनस रूट फाइव के, तो यहाँ मिल जाएगा। इसका मतलब किसको हम लिख सकते हैं minus nine minus four root five, ठीक है। तो P और Q का हमने सेपरेटली अलग-अलग वैल्यू फाइंड कर लिया। अब इन दोनों का वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही यूज करेंगे हमारा, ये P है और ये आपका Q है। अब देखिए कैसे करते हैं। अब इनके वैल्यूज फाइंड करना है तो फर्स्ट, फर्स्ट फाइंड करना P plus Q, लिखेंगे P plus Q is equal to, P की वैल्यू हमारी मिल गई है minus nine plus four root five, तो लिख देंगे P की जगह पे minus nine plus four root five, plus करना है तो प्लस करेंगे और ब्रैकेट में लिख देंगे इसको, तो हो जाएगा ये minus nine minus four root five.
अब यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ प्लस साइन है तो साइन में कोई चेंज नहीं होगा, तो यहाँ पर तो minus, minus nine plus four root five होगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस नाइन और माइनस फोर रूट फाइव। देखिए ध्यान से, फोर रूट फाइव और minus four root five cancel out हो जाएगा और minus nine minus nine minus eighteen हो जाएगा, इक्वल टू मिल जाएगा माइनस माइनस एटीन। तो ये आपका फर्स्ट का आंसर है, ठीक है, माइनस एटीन आएगा आंसर इसका। अब करते हैं सेकेंड पी माइनस क्यू। तो पी आपका यही वैल्यू है minus nine plus four root five, और इसको माइनस करना है तो ब्रैकेट में होगा ये minus nine plus minus nine minus four root five, तो ये माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों में तो दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे, तो मिलेगा हमें minus nine plus four root five. देखिए minus minus plus minus nine plus nine and plus four root five. यहाँ पर देखिए माइनस नाइन और प्लस नाइन ये कैंसिल आउट होंगे और मिल जाएगा हमें answer four plus four eight root five. तो हमने दो का फाइंड कर लिया, अब हमें फाइंड करना है इनका P square plus Q square और P square minus Q square. तो हम स्क्वायर नहीं करेंगे यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तो लंबा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लंबा। तो हमें कुछ अलग तरीके से करना है। देखिए P square plus Q square की वैल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले इसको हम पी प्लस क्यू के होल स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करेंगे। तो हम कैसे कर सकते हैं, देखिए P square plus Q square इसको लिख सकते हैं प्लस टू पी क्यू और माइनस टू पी क्यू, ऐसा कर सकते हैं ना। ऐसा करेंगे तो होगा क्या, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये आपका होल स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब पी प्लस क्यू का whole square minus two P Q. अब यहाँ पर पी क्यू की वैल्यू रखेंगे तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। देखिए पी प्लस क्यू हम जानते हैं कितना होता है, अभी हमने यहाँ फाइंड किया था। देखिए पी प्लस क्यू हमने फाइंड किया था तो आया था माइनस एटीन, तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर लेंगे माइनस एटीन का होल स्क्वायर माइनस, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा टू इंटू पी और क्यू की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो जानते हैं क्या आएगा। देखिए पी और क्यू यहाँ से वैल्यू देखिए, यहाँ देखिए पी की वैल्यू है two minus root five upon two plus root five, और यहाँ देखिए उसी को उल्टा है, मतलब कि P actually one upon Q है, मतलब एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं ये दोनों। इसका मतलब कि यदि हम, अ, इनको मल्टीप्लाई करें, मतलब कि क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो P Q equal to one आ जाएगा, मतलब पी और क्यू को मल्टीप्लाई करने पर वन आ जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर ये ऊपर वाला नीचे वाला कट जाएगा और नीचे वाला ऊपर वाला कट जाएगा यदि दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो। तो वही यहाँ पर हो रहा है।
तो क्यों ना हम लिख कर दिखा दें, टू माइनस रूट फाइव, देखिए टू इंटू पी की वैल्यू रख दीजिए यहाँ पर two minus root five upon two plus root five, फिर मल्टीप्लाई करना है two plus root five upon two minus root five. यदि करेंगे देखिए नीचे वाला इससे कैंसिल हो जाएगा और इससे ये कैंसिल हो जाएगा, मतलब कुल मिलाकर ये वन हो जाएगा, यही हम बताना चाहते थे। तो चलिए इसको रहने देते हैं, दिखाई देते हैं कि हाँ ये वन होगा। और देखिए माइनस एटीन का स्क्वायर करेंगे तो आएगा थ्री ट्वेंटी फोर, और ये पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर कर रहे हैं। ओके, माइनस यहाँ टू ही बचेगा केवल, माइनस टू, तो आ जाएगा three hundred twenty two. This is your third answer of third part, three twenty two. अब करेंगे फोर्थ वन। फोर्थ में है P square minus Q square, तो इसको हम ब्रेक कर लेंगे P plus Q, P plus Q and P minus Q फार्मूले से, तो पी माइनस क्यू हो जाएगा इंटू पी प्लस क्यू हो जाएगा, और इन दोनों की वैल्यू हमने फाइंड किया हुआ है। पी माइनस क्यू की वैल्यू क्या है, देखिए यहाँ पर पी प्लस क्यू की वैल्यू है three minus eighteen and P minus Q की वैल्यू है एट रूट फाइव, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस ये माइनस एटीन है तो वैल्यू यहाँ पर ले जाइए, पी माइनस क्यू की वैल्यू है minus eighteen into P plus Q की वैल्यू, देखिए यहाँ पर पी माइनस क्यू की वैल्यू है एट रूट फाइव, अच्छा मैंने उलट दिया, कोई बात नहीं, यहाँ हो जाएगा एट रूट फाइव। अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो माइनस में आएगा एटीन एट जा one forty four minus one forty four root five, तो ये होगा आपका फोर्थ पार्ट का आंसर। तो ऐसे आप सिंपल में सॉल्व करेंगे, ठीक है। कभी भी ऐसे गलती मत कीजिएगा कि P और Q जो हमने यहाँ पर निकाला था, P और Q की वैल्यू यहाँ पर देखिए, Q का वैल्यू निकाला था हमने ये, और P की वैल्यू थी यहाँ पर, देखिए P का वैल्यू हमने निकाला था ये, तो इन दोनों वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट करके मत निकालने लगिएगा, मतलब कि उन दोनों वैल्यूज़ को यहाँ पर रखेंगे P की वैल्यू और Q की वैल्यू, तो बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। तो क्यों ना हम ऐसे सिंपल कर दें, P माइनस क्यू की वैल्यू फाइंड किए ही हैं, यहाँ पर P माइनस क्यू की वैल्यू फाइंड किए हैं और P प्लस क्यू की वैल्यू फाइंड किए हैं, क्यों ना हम इसे पुट कर दें सिंपली। तो ऐसे करना बहुत ईजी रहेगा और आसान रहेगा और अच्छा रहेगा, इंटेलिजेंट वे में, मतलब इसको बोलेंगे कि आप थोड़ा सा इंटेलिजेंट हैं ऐसे करेंगे तो। Okay, question number twelve, if x is equal to 2 minus 1 upon root 2 plus 1 and y is equal to root 2 plus 1 upon root 2 minus 1, then find the value of x square plus 5xy plus y square. देखिए सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस में जो ये x की वैल्यू दिया हुआ है और y की वैल्यू दिया हुआ है, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे और छोटा कर, बना लेंगे। देखिए कैसे करेंगे, x की वैल्यू जो दी हुई है root two minus one upon root two plus one, सबसे पहले इसको इसके डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करेंगे और छोटा बना लेंगे, तो into root two minus one into root two minus one
तो यहाँ पर देखिए ये ए, ए माइनस बी है और ये भी ए माइनस बी है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, मतलब रूट टू माइनस वन का होल स्क्वायर होल अपान, यहाँ पर यदि स्क्वायर करें, देखिए ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, तो A square minus B square, तो रूट टू का स्क्वायर माइनस वन स्क्वायर। यहाँ पर A square plus B square minus two A B होगा, मतलब कि रूट टू का square plus one square minus two A B, two into root two into one whole upon, नीचे हो जाएगा देखिए टू, रूट टू का स्क्वायर टू होगा माइनस वन का स्क्वायर वन ही होगा। तो यहाँ पर क्या मिलेगा देखिए ये टू प्लस वन होगा और यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू रूट टू और अपान वन, क्योंकि two minus one is one. Finally मिलेगा हमें टू प्लस वन कितना हो जाएगा three minus two root two, तो three minus two root two मिल गया इसका सिंपल वर्जन। ठीक वैसे ही हम y को सॉल्व करेंगे और फाइंड करेंगे। तो y is equal to जो यहाँ दिया हुआ है root two plus one upon root two minus one, देखिए ये एक्चुअली रेसिप्रोकल है, y की जो वैल्यू है वो रेसिप्रोकल है x के, तो हम इसको लिख सकते हैं वन अपान एक्स, है कि नहीं। और यदि वन अपान एक्स लिख सकते हैं तो वन अपान ये लिख सकते हैं, x की वैल्यू हमने सिंप्लीफाई करके इतना लाया था तो डायरेक्टली यहाँ लिख लेंगे three minus two root two. अब इसको सिंपल कर लेते हैं तो मल्टीप्लाई कर लेंगे न्यूमरेटर में three plus two root two से और नीचे भी कर लेंगे three plus two root two से, क्योंकि डिनोमिनेटर को हमें रेशनलाइज करना है। तो अब हमें मिल जाएगा यहाँ पर three plus two root two upon यहाँ पर three square minus two root two का स्क्वायर होगा, क्योंकि यहाँ पर ए माइनस बी है और ए प्लस बी है, तो A square minus B square. ये देखिए नाइन आएगा, नाइन माइनस एट ये आपका एट है, तो nine minus eight is one, तो यही मिल जाएगा, मतलब three plus two root two. तो हमने एक्स और वाई की वैल्यू अलग अलग फाइंड कर ली सिंपल तरीके से, सिंपल वर्जन में। ओके, अब हम फाइंड कर सकते हैं इसकी value x square plus five x y plus y square. चलिए फाइंड करते हैं। इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले हम जो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है इसको थोड़ा हम इस तरह से लिख लेंगे, x square plus y square इन दोनों को साथ में, और फाइव एक्स वाई में से टू एक्स वाई अलग कर लीजिए, टू एक्स वाई और थ्री एक्स वाई अलग लिख दीजिए। ये अलग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि A square plus B square plus two A B के फॉर्म में ये बन जाएगा फार्मूला, और इस पूरे को लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर और प्लस थ्री एक्स वाई।
देखिए x और y एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं तो इसीलिए x इंटू वाई ये वन हो जाएगा। और यहाँ पर x प्लस वाई की वैल्यू रखेंगे यहाँ पर, देखिए x की वैल्यू हम निकाला था ये three minus two root two plus y की वैल्यू थी three plus two root two, अब इसी का होल स्क्वायर करना है और प्लस थ्री यहाँ बचेगा केवल, क्योंकि यहाँ पर x इंटू वाई क्या होगा, वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देखिए y की वैल्यू जो है वन अपान एक्स के बराबर है, तो क्यों ना हम y की वैल्यू यहाँ पर वन अपान एक्स लिखेंगे तो कट जाएगा, तो वन ही बचेगा फाइनली, मतलब थ्री आएगा। और यहाँ पर देखिए ये माइनस टू रूट टू है और यहाँ प्लस टू रूट है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, केवल बचेगा थ्री प्लस थ्री, और थ्री प्लस थ्री होता है सिक्स, सिक्स का स्क्वायर आप प्लस थ्री कर देंगे, मतलब कि थ्री थ्री जस्ट thirty six, sorry six six thirty six plus six plus three means thirty nine, thirty nine is your, thirty nine is your final answer for this part. तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, तो हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सॉल्व कर लिया कंप्लीटली। यदि आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशंस, यदि आपको इन सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और यदि कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और किसी भी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए आपको, सोल्यूशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए ज़रूर। Okay, I will definitely make video on that. Thank you so much for watching. Bye.